पंजाब में चौथा फ्रंट दूसरे सियासी दलों का खेल बिगार सकता है? ये सवाल इसलिए उट रहा है क्योंकि सरदार सुच्चा सिंग छोटेपूर ने इसलिए कर कोशिशें टेज करती है उन्होंने सिद्धू, बेंस ब्रदर्स, धरमवीर गांथी और हरिंदर खालसा सरी के नेताओं को एक मंच पर लाने की कबायत शुरू की है और इसके लिए बाकाइदा एक तीन सदस्तिय कमेटी का गठन किया गया है दरसल सरदार सुच्छा सिंग छोटेपूर की पंजाब परिवर्तन यात्रा खत हो गई है और जिसके बाद तीन सदस्तिय कमेटी का गठन गुआ है जो नवजोट सिंग सिद्धू, बेंस ब्रदर्स से बात करेगी और इसके लावा आम आद्मी पार्टी के बागी सांसद, धरमबीर गांथी और हरिंदर खालसा से भी बाच्छीत की जाएगी चोटेपूर का दावा है कि कम वक्त होने के बावजूर सुबे की जनता उन्हें सुईकात करेगी सदा गुरंदर सिंग बाजवा, हरदीव सिंग जी किंगरा, करनल गिल यतन बंदेया दी कमिटी बनाई है सदार नव्योस नौन करने के डाक्टर गांधी झी न गल करने के एम्पी सावना खालसाजी न गल करने के बैंस ब्रदर नकार मिंगे तो आपको बता दे कि आपके पूरूर पंजाब सायोजक सुचा सिंग छोटेपो ने चौते मोर्ची की कवाइदें शुरू कर दी है और इसी के चलते एक मंच पर लाने की कवाइद हो रही है तमाम और पार्टी के नेताओं को और बाकाइदा इसके लिए तीन सदस्य कमेटी का गठन भी किया गया है तो सिद्धू बेंस ब्रदर्स और धरम वीर गांधी से इसके लिए बादशीत की गई है और अब तक ये लड़ाई आमाद्वी पार्टी अकाले दल बीजेपी कॉंग्रिस में देखी जा रही थी लेक और इस वक्त हमारे समवाद दाता जक्तार भुलर हमाईसा जोड़ गए है पंजाब से जक्तार जिस तरीके से अभी तक की लड़ाई तीन पार्टियों में देखी जा रही थी लेकिन अब चौथा फ्रंट बनाने की कावायत देखी जा रही है कितना सक्सेस्पूल ये पंजाब में नसरा रहा है जो जो अब नया जो पंजाब में गुर्प बंड़ा वो थार्ड प्रंट पे ना आ जाए जैसे में काफी इंको मजबूती मिल रही और जिस आप से अनराइज ने अपने जो पाउं पीशे कर लिए आमादम पार्टी के परती तो ऐसे मैं लगता है कि जो पूर्थ एक शौरर राजसभा मेंबर प्रताप बाजवा ने नवजोच सिंग सिद्धू समेथ पूरे चौथे फ्रंट को कॉंग्रिस में शामिल होने का नियोता दिया है उनका कहना है कि जितने जादा फ्रंट होंगे अकाली दल को उतना ही फायदा होगा कि इंद्री मंत्री हर सिम्रत को और बादल ने कॉंग्रिस पर जम कर दो हमला बोला है नोंने दावा किया है कि सत्ता में आने के लिए कैप्टेन अमरिंदर सिंग आम आदमी पार्टी से लेकर चौथे फ्रंट तक किसी से भी हाथ मिला सकते हैं हर सिम्रत को और बादल ने दावा किया है कि अकाली बीजेपी गर्डबंदन भी पंजाब का सच्चा हितैशी है यो सूबे के विकास के लिए पूरी कोशिश कर रहा है चौथा फ्रंट होए या आम आदमी पार्टी होए अमरिंदर सिंग हैना सारे आदे नाल राल मेर के हाथ में लानगे पंजाब चे सरकार परान वास्ते तांग करके जरूरी है ये सारे एक को बराबर ने एक सिक्केत है दो पहलू ने मैं केंदे आम आदमी पार्टी नो कॉंग्रेस ने खड़ा कीता है एनो दिल्ली वज खड़ा कीता सी आम आदमी पाटी नो कॉंग्रेस ने शीला दिक्षेती सरकार ने पाजबा नो सत्ना तो बार रखन वास्ते ला काली पाजबा दी सरकार है जड़ा कले पंजाब ता ही सिमत है के पंजाब ता ही सोच ना किसे होर ना सी गटपंदन करिये वि विकास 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 हर वर्दू सहुलत सड़ा ही ना राखना